हेलो फ्रेंड्स, मैं हरीश शर्मा Building Sanchalan चैनल से एक बार फिर आपके साथ। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? सर्दियां बहुत बढ़ गई हैं, थोड़ा अपना ध्यान रखिएगा। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Pipes के बारे में। एक्चुअली प्लम्बिंग में पाइपों का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और कितने प्रकार के पाइप होते हैं आज हम यही सब बात करेंगे। और इसमें हम स्टील के पाइप, एमएस के पाइप, मतलब सभी तरह के पाइपों की बात करेंगे कि कितनी लाइफ होती है, वो कैसे जोड़ा जा सकता है और कैसे इजीली अवेलेबल हैं, कौन सा सस्ता है और कौन सा महंगा है। आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फ्रेंड्स, जैसा मैंने यहाँ लिखा हुआ है type of pipes. पाइप क्या होता है? पाइप वह होता है जब हम किसी भी लिक्विड को यहाँ से वहाँ कहीं दूर तक ले जाना होता है तो हम उसको पाइप की मदद से ले जा सकते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ पीआई में। सबसे पहले पाइप में आया C I pipe. C I pipe. Friends, C I pipe का मतलब होता है कास्ट आयरन। कास्ट आयरन का पाइप होता है, यह सबसे पहले यूज किया जाता था। आप लोगों ने देखा होगा जो पुरानी बिल्डिंग्स हैं उनमें जो बिल्डिंग्स अभी सीवर की लाइन निकलती है उनमें खोदने पे, तो वो एक काले से रंग का पाइप निकलता है कास्ट आयरन का। कास्ट आयरन के पाइप का फ़ायदा ये था कि उसकी लाइफ लॉन्ग मानी जाती है, बहुत लंबी मानी जाती है और वो नियर अबाउट 50 साल से एबव काम करता है। फ्रेंड्स, ये जो सी आई पाइप होता है, सी आई पाइप आपने देखा होगा, अगर आपको नया आपको देखने का मौका मिला होगा, वो जो है ऊपर से ब्लैक कलर का नज़र आता है, बिल्कुल डार्क ब्लैक। एक्चुअली होता क्या है, सी आई पाइप बहुत ही कोरोजन रेजिस्टिव होता है, यानी उसमें जंग लगने के चांस ना के बराबर होते हैं, क्योंकि उस पाइप को बिटुमिनस कंपाउंड में डुबो दिया जाता है। बिटुमिनस क्या होता है? बिटुमिनस फ्रेंड्स वो होता है जो रोड पर तारकोल के रूप में काम आता है, उसको लगाने से उसमें जंग नहीं लगता और यह लाइफ लॉन्ग काम करता रहता है। फ्रेंड्स, दूसरी बात, सीआई पाइप को जोड़ने के लिए उसमें थ्रेड सिस्टम या वेल्डिंग सिस्टम नहीं किया जा सकता। सीआई पाइप को हम जूट और सीमेंट की मदद से जोड़ सकते हैं। फ्रेंड्स, दूसरे पाइप की बात करते हैं। दूसरा पाइप आता है एमएस पाइप। एमएस पाइप के बारे में आप जानते हो, एमएस पाइप को कहते हैं mild steel pipe. MS pipe आपने बिल्डिंग में देखा होगा, नॉर्मली जहां कहीं भी वेल्डिंग का काम होता है पाइपलाइन में, वो एमएस पाइप ही होता है मोस्ट प्रोबेबली। एमएस पाइप में चाहे आपकी फायर फाइटिंग लाइन हो, कूलिंग टावर्स लाइन हो या स्टैक का काम हो, जो डीजी के एग्जॉस्ट स्टैक निकाले जाते हैं, वो सभी एमएस के पाइप होते हैं। एमएस पाइप में फ्रेंड्स एक चीज़ खास होती है, मैं आपको बताता हूँ। जब एमएस पाइप आपने देखा होगा तो मान लीजिए ये एक पाइप है और अगर ये छोटे डाया का पाइप है तो एमएस पाइप में आपको अंदर की साइड देखने से एक ऐसा जॉइंट दिखाई देगा। That means क्या है कि ये एक पत्ती को जो एमएस की प्लेट रहती है उसको रोल करके या प्रेस के द्वारा बनाया जाता है और इसको अंदर से वेल्ड कर दिया जाता है मिग वेल्डिंग के द्वारा। ये होता है एमएस पाइप। एमएस पाइप को हम वेल्डिंग से भी जोड़ सकते हैं, थ्रेड से भी जोड़ सकते हैं और फ्लेंज विधि से भी जोड़ सकते हैं। करते हैं इसकी लाइफ की बात, तो इसकी लाइफ फ्रेंड 10 साल से कम होती है। ये 10 साल के अंदर अंदर रोस्टेड हो जाता है या रस्टेड होने के बाद इसमें बारीक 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 छेद होने लगते हैं और ये प्रेशर पे ज़्यादा काम नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, इसको हम मैक्सिमम प्रेशर पे भी 25 केजी, 30 केजी तक, 20 केजी तक आसानी से यूज कर सकते हैं। ये जो है हमारे वाटर लाइन में यूज़ होता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट तीन नंबर हम बात करते हैं GI pipe. Friends, GI pipe भी आप सभी ने इजीली देखा होगा। जीआई पाइप एमएस पाइप ही होता है एक तरह से, लेकिन एमएस पाइप को यदि हम गैल्वनाइज्ड कर दें तो वो हो जाता है galvanised iron pipe. GI pipe, GI pipe की अगर हम लाइफ की बात करते हैं तो जीआई पाइप की लाइफ भी होती है 10 साल से कम। ये 10 साल से ज़्यादा नहीं चल पाते, या 8 साल 7 साल में ही इनमें बारीक बारीक छेद होने लगते हैं और ये लीकेज करने लगते हैं। फ्रेंड्स, गैल्वनाइज्ड कैसे होता है? एक्चुअली जो एमएस पाइप रहता है उसको हम जिंक में डुबो देते हैं और जब हम एमएस पाइप को जिंक में डुबो देते हैं तो वो हो जाता है गैल्वनाइज्ड और गैल्वनाइज्ड पाइप कहलाता है, गैल्वनाइज्ड आयरन पाइप कहलाता है। इसको भी हम वेल्डिंग के द्वारा जोड़ सकते हैं क्योंकि जीआई वेल्डिंग आती है, और इसको हम थ्रेड सिस्टम से ज़्यादा यूज करते हैं, यानी इस पर थ्रेड काट करके उसको फिटिंग्स के द्वारा जोड़ा जाता है। फ्रेंड्स, इसको भी हम फायर फाइटिंग की लाइनों में और छोटे साइज़ में, जैसे दो इंच, तीन इंच, हाफ इंच, एक इंच, इनको हम थ्रेड के द्वारा पानी फ्रेश वाटर की लाइनों में, घरों में और बिल्डिंग्स में, हाई राइज में, कॉमर्शियल्स में यूज़ में लाते हैं। फ्रेंड्स, अब मैं चौथा बात करता हूँ। जीआई पाइप में एक आता है सीमलेस पाइप। फ्रेंड्स, ये सीमलेस पाइप क्या होता है, अगर हम इसकी बात करते हैं, सीमलेस का मतलब हो गया कि जैसे ये पाइप है, मान लीजिए ये पाइप है फ्रेंड्स, और इस पाइप में आप अगर बाहर से देखेंगे तो ये बिल्कुल स्मूथ दिखाई देगा, लेकिन अगर हम इसे भी अंदर से भी देखेंगे तो इसमें जो एमएस और जीआई में ये सीम दिखाई देती है, यानी ये ज्वाइंट दिखाई देता है, ये ज्वाइंट नहीं दिखाई देता। That means इसको आयरन को गैल्वनाइज करके इसको सांचे में बिल्कुल सीमलेस बनाया जाता है, यानी इसमें ज्वाइंट नहीं होता है और ये हाई प्रेशर पे यूज़ में आता है। जहां हम हाई प्रेशर पे यूज़ करते हैं, 25 केजी से 30 केजी से ऊपर बात करते हैं, तो जहां भी हाई प्रेशर की हाई प्रेशर यूज़ होता है वहाँ पर हम सीमलेस पाइप यूज करते हैं और ये मोस्ट प्रोबेबली यूज किया जाता है गैस पाइपलाइंस में, जहाँ पर लीकेज का बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं होता है या लीकेज बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं होती है। फ्रेंड्स, ये होता है सीमलेस पाइप। नेक्स्ट हम बात करते हैं पाँच सीमलेस पाइप के अलावा आरसीसी पाइप। ये फ्रेंड्स आप लोग सभी जानते होंगे आरसीसी पाइप क्या होता है। एक्चुअली आरसीसी पाइप होता है रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट।
रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट, ये आपने देखा होगा friends, most probably drainage system में मिलेगा, या जहाँ पर आपको रोड के नीचे क्रॉसिंग्स निकालनी है तो हम आरसीसी पाइप डाल करके छोड़ देते हैं, जिसमें से हम केबल, Pipes या और सभी चीज़ें निकाल सकते हैं। यह है फ्रेंड्स आपको जो गवर्नमेंट की सड़क पर काम चलता है ड्रेनेज सिस्टम का, वहाँ भी आपको मिल जाएगा। सीवर में या ड्रेन में डालने के लिए भी इनको यूज़ किया जाता है। और ये साइज के हिसाब से अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स तो ये काफ़ी बड़े साइज तक मिल जाते हैं। ये होते हैं फ्रेंड्स आरसीसी पाइप। नेक्स्ट हम बात करते हैं six friends PVC pipe, U PVC pipe. Friends U PVC का मतलब होता है अनप्लास्टिसाइड पॉलीविनाइल क्लोराइड। फ्रेंड्स पहले आपने यूपीवीसी पे देखा होगा जो घरों में फिटिंग्स हो जाती थी, यूपीवीसी को थ्रेड काट करके हम थ्रेड के थ्रू ही ज्वाइंट कपल करते थे या जोड़ते थे। लेकिन अब यूपीवीसी पाइप को हम यूपीवीसी के जॉइंट्स आते हैं, यानी यूपीवीसी को हसिंग पुशिंग की विधि से भी यानी सॉल्वेंट लगाकर भी हम जोड़ते हैं। इसीलिए यूपीवीसी की और सीपीवीसी की लाइनों को हम ज़्यादातर घरों में यूज किया जाता है, क्योंकि यूपीवीसी की पाइपलाइन ईजिली जोड़ी जा सकती हैं और ये हल्की फ्लेक्सिबल भी होती हैं, तो आसानी से इधर से उधर मूवमेंट या हल्का सा तिरछा भी इनको ईजिली किया जा सकता है। इनकी फिटिंग्स अवेलेबल हैं, आसानी से ये मिल जाती हैं। फ्रेंड्स यूपीवीसी पाइपों को रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स, कॉमर्शियल बिल्डिंग्स, जहाँ कहीं भी है सब जगह यूज किया जाता है। और ये ड्रेनेज सिस्टम और फ्लश वाटर यानी जो भी हमारा फ्रेश वाटर को छोड़ के, हॉट वाटर को छोड़ के इसको सभी में यूज किया जा सकता है, क्योंकि ये हाई टेम्परेचर और लो टेम्परेचर पर काम नहीं करती, इसलिए इनको हॉट वाटर और कोल्ड वाटर में यूज़ नहीं किया जाता। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम बात करते हैं सात number C P V C pipe. Friends C P V C pipe के बारे में आप नॉर्मली अच्छे से जानते हैं, क्योंकि आप यदि प्लम्बर हैं या प्लम्बिंग में काम करते हैं तो आप सी पी वी सी पाइप बहुत आसानी से मिल जाता है और बहुत ज़्यादा देखा हुआ। इस सी पी वी सी पाइप का प्रचलन अभी बहुत ज़्यादा हो गया है। कॉमर्शियल बिल्डिंग्स में, रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स में, हाई राइज बिल्डिंग्स में या जहाँ कहीं भी है सी पी वी सी पाइप आपको ईजिली मिल जाएगा। सी पी वी सी पाइप की सबसे अच्छी बात ये होती है कि सी पी वी सी पाइप को हम 93.3 डिग्री सेंटीग्रेड तक यूज कर सकते हैं। That means हम इसको हॉट वाटर में यूज कर सकते हैं, क्योंकि 100 डिग्री पे जाके हमारा पानी उबल जाता है और वो भाप में बदलने लगता है, तो हमारा जो लाइनों में पानी चलता है वो मैक्सिमम 90 डिग्री टाइम सेंटीग्रेड तक ही चलता है, इसलिए हम इसको 93.3 डिग्री सेंटीग्रेड हॉट वाटर और चिल्ड वाटर में यूज कर सकते हैं। इसका मोस्ट प्रोबेबली हम यूज जो करते हैं वो फ्रेश वाटर में घरों में करते हैं। इसको भी हम सॉल्वेंट लगाकर ही ज्वाइन करते हैं और इसकी फिटिंग्स ईजीली अवेलेबल हैं मार्केट में। फ्रेंड्स इसके बाद बात हम करते हैं H D P pipe.
H D P E. H D P pipe को हम नॉर्मली यूज करते हैं क्रॉसिंग्स में या सीवर सिस्टम में। H D P pipe friends, इनकी लाइफ की अगर हम बात करते हैं एच डी पी पाइप की, तो एच डी पी पाइप की लाइफ जो होती है 50 साल से एबव मानी जाती है। तो इसको हम ज़्यादातर बरीड करते हैं या ज़मीन में यूज करते हैं, ग्राउंड में, यानी जहां हमें दबाने के सीवर में या सीवर में, ड्रेनेज में या जहां कहीं भी हमें यूज करता है, क्रॉसिंग्स में भी यूज करते हैं या और इसको केबल की प्रोटेक्शन में भी यूज करते हैं। तो इसको हम बरीड ज़मीन में दबाने का काम ज़्यादातर इससे लिया जाता है, क्योंकि ये जो होते हैं एच डी पी पाइप ये लॉन्ग लाइफ होते हैं और ये इनकी जो उम्र है वो 50 ईयर्स तक मानी जाती है। फ्रेंड्स, मैं ये इसीलिए बताया था, यूपीवीसी और सीपीवीसी की जो एज है वो 20 साल से कम मानी जाती है, क्योंकि ये जैसे ही 10 साल से ऊपर जाने लगते हैं तो अंदर से रस्टेड होने लगते हैं और इनके पार्ट करके हमारे जो घरों में देखा टैप में आने लगता है, पीवीसी का पार्ट हल्का हल्का रस्ट होकर अंदर से आने लगता है। लेकिन सीपीवीसी पाइप इसलिए मोस्ट प्रोबेबली यूज करता है, अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो, क्योंकि सीपीवीसी पाइप में फ्रेंड्स ये जो होता है नॉर्मली साल्ट रेजिस्टिव भी होता है, एसिड रेजिस्टिव भी होता है और बेस रेजिस्टिव भी होता है, इसलिए सीपीवीसी पाइप को घरों में हम ज़्यादातर यूज करने लगे हैं। फ्रेंड्स, एचडीपी पाइप भी कई प्रकार के आते हैं, मैं इनमें आगे बात करता हूँ। एक आता है S N four pipe, S N four, S N eight, S N ten, S N, ये एस एन में आता है। ये क्या होता है फ्रेंड्स, ये स्टैंडर्ड नॉमिनल है, ये पीवीसी का पाइप होता है S N four, S N eight, और ये ड्रेनेज में यानी सीवर लाइन के लिए यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, फ्रेंड्स कॉपर पाइप आप लोगों ने सभी ने देखा होगा, कॉपर पाइप का यूज भी हम करते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम कॉपर पाइप के यूजेज की बात करते हैं तो कॉपर पाइप को हम मोस्ट प्रोबेबली यूज करते हैं एसी में, चिल्ड वाटर के लिए। एसी में जितना भी चिल्ड वाटर या गैस पाइपलाइंस होती हैं वो कॉपर की होती हैं, और कॉपर की ज्वाइंटिंग की अगर मैं बात करता हूं तो कॉपर के ज्वाइंट फेरोल सिस्टम से ज्वाइंट किए जाते हैं, क्योंकि इसमें फेरोल लगा के टाइट कर दिया जाता है, फिर इसमें ब्रास की थ्रेड सिस्टम की फिटिंग्स आती हैं, उनसे इनको जोड़ दिया जाता है। फ्रेंड्स, इसको दूसरे तीसरे तरीके से भी जोड़ा जा सकता है, यानी इसको हम ब्रिजिंग करके भी जोड़ सकते हैं। फ्रेंड्स, कॉपर पाइप के बाद हम बात करते हैं 11 नंबर की, और 11 नंबर पाइप आता है P N four, P N four, P N six, P N ten, P N sixteen, ये सिक्सटी फोर तक आता है। फ्रेंड्स, कहाँ तक आता है? पी एन सिक्सटी फोर तक। तो ये जो पी एन होता है फ्रेंड्स, ये एक्चुअली पीवीसी पाइप ही होता है, लेकिन इसको हम प्रेशर नॉमिनल बोलते हैं। इसको pressure nominal means P N four. P N four का मतलब हो गया कि इसका जो प्रेशर है वो 4 बार है, यानी ये जो पाइप है वो 4 बार तक का प्रेशर झेल सकता है। ये भी हमें ड्रेनेज सिस्टम्स में यूज़ करते हैं या स्टॉर्म वाटर में यूज करते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट आता है बारह नंबर एस एस पाइप, यानी स्टेनलेस स्टील का पाइप। फ्रेंड्स, स्टेनलेस स्टील का पाइप भी आपने नॉर्मली देखा होगा, यह यूज़ होता है। स्टेनलेस स्टील के पाइप की जो लाइफ होती है फ्रेंड्स 25 साल के आसपास होती है, 25 से ऊपर 50 साल तक ये 25 से 50 साल की इसकी लाइफ मानी जाती है। ये वजन में हल्का होता है लेकिन इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है और ये प्रेशर को ज़्यादा झेल पाता है। ये फ्रेंड्स नॉर्मली पानी के लिए और गैसों के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन ये महंगा होता है, इसलिए हम इसे बिल्डिंग्स में या घरों में यूज़ आसानी से नहीं कर सकते। ये कॉमर्शियल रूप से ही यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, इसके बाद मैं बात करता हूँ, एक पाइप और आता है S W R. Friends, S W R pipe का मतलब है soil waste rain water pipe. इसको आप बोलते हो soil waste rain water pipe, जैसे इसका नाम है। ये वेस्टेज लाइन में यानी सॉइल वेस्ट या जो भी मिट्टी के अंदर डाला जाता है, और ये वेस्ट लाइन में ही यानी ड्रेनेज सिस्टम में ही डाला जाता है। फ्रेंड, एक और मैं आपको बताना चाहूँगा, इन पाइपों में सब में एक होता है S D R. S D R क्या होता है फ्रेंड्स, ये आपको इजीली देखने को मिलेगा एस डी आर रेशियो, जैसे S D R one two three eleven twelve. S D R क्या होता है? पाइप में जरूर होता है, पीवीसी के पाइपों में सारों में अगर हम बात करें तो एस डी आर पाइप होता है। एस डी आर क्या होता है फ्रेंड्स? एस डी आर की मैं बात करूं तो एस डी आर होता है ओडी, पाइप की OD divide by wall thickness. Means अगर हमारे पास कोई पाइप है और पाइप का अगर हम ओडी नाप लेते हैं, ओडी नॉर्मली हम नाप सकते हैं कि कितना ओडी है, उस ओडी को यानी आउट डायामीटर को, जो बाह्य उसका डायामीटर है, जो उसकी मोटाई है बाहर वाली, उसको हम नाप करके अगर उसकी जो मोटाई है, वाल की थिकनेस है, यानी पाइप में जितना भी पाइप का मटेरियल है जो बाहर से वाल थिकनेस है उसकी, उसको नाप लें और उससे उसको डिवाइड कर दें तो हमारा वो पता चल जाता है एस डी आर स्टैंडर्ड, यानी स्टैंडर्ड डायमेंशनल रेशियो। एस डी आर को क्या कहते हैं? Standard dimensional ratio. तो ये जो एस डी आर होता है फ्रेंड्स, ये एस डी आर जैसे मान लीजिए मैं बात करता हूँ एस डी आर इलेवन की, तो एस डी आर इलेवन का मतलब हो गया कि जो हमारी पाइप है, पाइप की वाल थिकनेस से जो डाया है वो 11 गुना ज़्यादा है। मीन्स अगर हमारी वाल थिकनेस एक एम एम है तो पाइप का डाया जो है वो 11 एम एम है, ठीक है। अगर हमारी वाल थिकनेस, पाइप की जो मोटाई है, जो पाइप का मटेरियल है उसकी मोटाई वाल थिकनेस है वो 2 एम एम है, तो हमारा जो पाइप का ओडी है वो 22 एम एम है। यानी दूसरी चीज़, जो हम एस डी आर के अकॉर्डिंग कोई पाइप लेते हैं तो जो एस डी आर रेट रेशियो कम रहता है, जैसे S D R two, S D R three, S D R five, यानी जो भी रेशियो सबसे ज़्यादा कम होगा वो एस डी आर का स्टैंडर्ड अच्छा माना जाता है। क्योंकि ये जो P N four, S S, ये S W R, और S N four, H D P, C P V C, U P V C, ये सारे पी वी सी पाइप ही हैं एक तरह से। बाकी आप इन सबसे कहीं ना कहीं परिचित हो। फ्रेंड्स, एक और आपने सुना होगा, मैं एक और आपको बताता हूँ, शेड्यूल 40, शेड्यूल 80, इन पाइपों को भी आप जानते हो, ये शेड्यूल 4 से आते हैं। Schedule 4, schedule, schedule 6, schedule 8, schedule 10। Schedule 40 और शेड्यूल 80 पाइप क्या होते हैं, ये भी पीवीसी पाइप होते हैं और ये ज़मीन में बरीड होते हैं ड्रेन सिस्टम के लिए, क्योंकि इनकी क्या स्ट्रेंथ फ्रेंड्स ज़्यादा होती है, इनकी लाइफ जो है एबव 50 ईयर्स मानी जाती है। एच डी पी पाइप और शेड्यूल 40 80 जो होते हैं, इनकी लाइफ जो है नियर अबाउट 50 साल के आसपास मानी जाती है। यानी इसका मतलब अगर हम इसको ज़मीन में दबा देते हैं तो ये हमारी 50 साल तक हमें कोई दिक्कत नहीं होती और ये रस्टेड भी नहीं होते और ना ही ये वहाँ गलते हैं, ईजीली इनमें पानी का फ्लो होता रहता है और ये ड्रेन सिस्टम के लिए डाले जाते हैं फ्रेंड्स। सेकेंड थिंग, पीवीसी के जितने भी पाइप हैं, अगर हम इसको ओपन धूप में डालते हैं और खुले में डालते हैं जहां हमें हवा और धूप इसको मिलती रहे, तो ये जल्दी रस्टेड हो जाते हैं और जल्दी ख़राब हो जाते हैं। इसलिए मोस्ट प्रोबेबली ये बिल्डिंग होम्स में भी जो C P V C, U P V C pipe डाले जाते हैं तो बरीड डाले जाते हैं, यानी दीवार के अंदर दीवार के अंदर डाले जाते हैं और इनको कवर कर दिया जाता है, जिससे इनकी लाइफ बरकरार बनी रहे। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आपका मेरी वीडियो देखने के लिए। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।